नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, जब महाभारत का युद्ध समाप्त हुआ तो धृतराष्ट्र ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, मैं अंधा पैदा हुआ, मेरे सौ पुत्र मारे गए। भगवान, मैंने ऐसा कौन सा पाप किया है जिसका ये दंड मुझे मिल रहा है? आपने अर्जुन से कहा था कि जो हो रहा है वह कर्मों का दंड है। तो मेरे अंधे होने और सौ पुत्रों के मारे जाने के पीछे क्या कारण है? कृपा करके मुझे बताएँ। तो चलिए दोस्तों, आज की ये कथा शुरू करते हैं। धृतराष्ट्र अंधे थे, लेकिन जब उन्हें यह पता चला कि गांधारी को सौ संतानों को जन्म देने का आशीष है तो अंधेपन का दुख मिट गया था। धृतराष्ट्र के सौ पुत्र और एक पुत्री हुई थी। कुरुक्षेत्र में उनके सौ पुत्र मारे गए थे। अब एक पिता के लिए इससे बड़ी दुख की क्या बात होगी कि उसे सौ पुत्रों का शोक मनाना पड़े। भगवान श्री कृष्ण ने गीता का जो संदेश दिया था, उसे अर्जुन के अतिरिक्त संजय और धृतराष्ट्र ने भी सुना था। उसमें भगवान श्री कृष्ण ने कहा था कि सब कुछ पूर्व निर्धारित है, यानी कि सब कुछ पहले से ही निर्धारित हो चुका है। सबको उनके पूर्व के कर्मों का दंड भोगना ही पड़ता है। धृतराष्ट्र को भी ये बात याद थी। दुर्योधन और दुशासन मुख्य रूप से पांडवों और द्रौपदी के दोषी थे, लेकिन शेष पुत्रों की तो कोई भूमिका नहीं थी। वे क्यों मारे गए? यह प्रश्न धृतराष्ट्र को बहुत परेशान करता था। महाभारत युद्ध समाप्त होने पर धृतराष्ट्र ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, मैं अंधा पैदा हुआ, मेरे सौ पुत्र मारे गए, मैंने ऐसे कौन से पाप किए थे जिसका ये दंड मुझे मिल रहा है? आपने अर्जुन से कहा था कि जो हो रहा है वह कर्मों का दंड है। मेरे अंधे होने और मेरे सौ पुत्रों के मारे जाने के पीछे क्या कारण है? कृपा करके मुझे भी बताएँ। अपने पुत्रों को खोने की पीड़ा से उबरने में यह मुझे सहायक होगा। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा, महाराज धृतराष्ट्र, आपने उचित ही सुना था। कर्मों का दंड तो भोगना ही पड़ता है, उससे कोई नहीं बच सकता। राजा और समर्थवान लोगों को कर्मों का दंड विशेष रूप से भोगना पड़ता है। ईश्वर उन्हें समर्थवान बनाते हैं तो उनसे ज़्यादा जिम्मेदार होने की आशा भी रखते हैं। कुछ पाने के लिए कुछ तो देना ही पड़ेगा ना महाराज। आप इस जन्म में भी राजा हैं और पूर्व के जन्म में भी राजा थे, पर आपने कई पाप कर्म किए हैं।
धृतराष्ट्र अधीर हो गए। वे बोले, हे केशव, मैंने इस जन्म में जो किया है वो तो मेरे सामने है। एक राजा और एक बड़े परिवार का मुखिया होने के नाते मुझे वही उचित लगा। पूर्व जन्म की रहस्य जानने को उत्सुक हूँ। कृपा करके आप मेरे पूर्व जन्म का रहस्य खोलें। तब भगवान श्री कृष्ण ने धृतराष्ट्र को पूर्व जन्म की याद दिलाई। उन्हें बताया कि आप पिछले जन्म में एक राजा थे। आपके राज्य में एक तपस्वी ब्राह्मण रहते थे। ब्राह्मण के पास हंसों का एक जोड़ा था, जिसके चार बच्चे थे। ब्राह्मण को उन हंसों से अपनी संतान के जैसा लगाव था। ब्राह्मण को एक दिन तीर्थ यात्रा पर जाना था, लेकिन हंसों की चिंता से वह जा नहीं पा रहा था। तब उसने अपनी चिंता एक साधु को बताई। साधु ने कहा, तीर्थों में हंसों को बाधक बताकर हंसों को अगला जन्म क्यों खराब करते हो? अब राजा प्रजा पालक होता है, तुम और तुम्हारे हंस दोनों उनकी प्रजा हो। हंसों को राजा के संरक्षण में रखकर तीर्थ को जाओ। आप भी एक प्रजापालक राजा थे, इसलिए ब्राह्मण को ये बात अच्छी लगी कि वह अपने हंसों को आपके पास छोड़ जाए। इसलिए वह आपके पास आया और अपनी सारी परेशानी कह सुनाई। आपने भी ब्राह्मण के तीर से लौट आने तक हंसों की रक्षा का दायित्व स्वीकार कर लिया। अब ब्राह्मण हंस और उसके बच्चों को आपके पास रखकर तीर्थ यात्रा को चला गया और हंस आपके महल के तालाब में ही पलने लग गए। अब एक दिन आपको मांस खाने की तीव्र इच्छा हुई। आप उस समय अपने महल के बाग में घूम रहे थे। तब आपकी नज़र हंसों के जोड़ों पर पड़ गई। आपने सोचा, मैंने जीवन में सभी जीवों का मांस खाया है, पर हंस का मांस मैंने आज तक नहीं खाया। इसका स्वाद आखिर कैसा होता होगा? आप बस इसी विषय पर सोचते रहे और हंस का मांस खाने की इच्छा आपकी तीव्र होती चली गई। यह इच्छा अब पराकाष्ठा पर पहुँच चुकी थी और अब आप खुद को रोक ना पाए। आपने हंस के दो बच्चे भूनकर खा लिए। उसका स्वाद आपकी जीवा को लग गया। हंस के एक एक करके आप सौ बच्चे खा गए। हंस का संतानहीन होकर दुख से मर गया। साल बाद जब वह ब्राह्मण तीर्थ यात्रा से लौटकर आया, उसने आपसे अपने हंसों के बारे में पूछा।
हंस तो बेचारे आपके लालच की बलि चढ़ चुके थे। प्रजापालक राजा यह कैसे कहता कि उसने अपनी प्रजा की संपत्ति को चुपके से लूट ली है। इसलिए आपने ब्राह्मण से कह दिया कि हंस बीमार होकर मर गए। ब्राह्मण आप पर पूरा भरोसा करता था। उसने आपकी बात मान ली और वह विलाप करते करते घर चला गया। महाराज धृतराष्ट्र, आपने हंस के बच्चों को खाकर और फिर झूठ बोलकर एक साथ कई अपराध किए। आपने तीर्थ यात्रा पर गए ब्राह्मण के साथ विश्वासघात किया, जिसने आप पर इतना विश्वास किया था। आपने प्रजा की धरोहर में ही डाका डालकर राजधर्म भी नहीं निभाया। केवल अपनी जीभ के लालच में पड़कर हंस के सौ बच्चे भून कर खा गए, जो आपके पास आश्रय के लिए आए हुए थे। इस तरह आपने उस असहाय का वध किया, जिसे आपने आश्रय दिया था। यह तो बहुत बड़ा पाप है। हे राजन, इन घोर पाप कर्मों को आपको दंड मिला है। जैसे आपने जीवा के लालच में हंस के सौ बच्चे मारे, वैसे ही आपके सौ पुत्र लालच में पड़कर मारे गए हैं। जिसने आप पर आंख मूंद कर भरोसा किया, उस तीर्थयात्री से आपने झूठ बोला और राजधर्म का पालन नहीं किया। कोई आंख मूंद कर विश्वास करे तो उसका विश्वास कभी नहीं तोड़ना चाहिए। इसी विश्वासघात के कारण आप अंधे और राजकाज में विफल व्यक्ति हो गए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, सबसे बड़ा छल होता है विश्वासघात। आप उसी का फल भोग रहे हैं।